सभी दर्शकों का PunjabKesari.Com में स्वागत है। मैं हूं आपके साथ खुशी। आज 9 अक्टूबर दिन बुधवार है। आज के पंचांग के अनुसार आज विक्रम संवत 2081 के अश्विन मास के शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि है, जो दोपहर बारह बजकर पंद्रह मिनट तक रहेगी। इसके बाद सप्तमी तिथि का आरंभ हो जाएगा। आज मूल नक्षत्र है, सौभाग्य योग है और तैतिल करण है। आज चंद्रमा संपूर्ण दिन और रात्रि धनु राशि में गोचर करेंगे। बिजनेस संबंधी यात्रा की बात करें तो आज उत्तर या पूर्व दिशा की यात्रा से लाभ उठाया जा सकता है। यदि इन दिशाओं के अलावा किसी अन्य दिशा की यात्रा करनी आवश्यक है तो यात्रा पर निकलने से पूर्व एक चम्मच दही में शक्कर या गुड़ मिलाकर खाएं। अब बात करते हैं आज के वास्तु टिप्स की। सनातन धर्म में गंगा जल को विशेष महत्व प्राप्त है। यदि किसी को वो वहम हो कि उसके घर में नकारात्मक ऊर्जा है या फिर किसी ने कोई तंत्र का प्रयोग किया है या बिजनेस को बांध दिया है, तो ये सरल उपाय करना चाहिए। इस उपाय से कुछ ही महीने में तंत्र प्रयोग या जादू टोने का प्रभाव नष्ट हो जाता है। शुद्ध पानी में थोड़ा सा गंगा जल मिलाएं और फिर उसमें मंदिर से लाई हुई तुलसी की एक या दो पत्ती डालें। इस जल को घर में ईशान कोण से शुरू करते हुए जहां तक संभव हो वहां तक हल्का छिड़काव करें। इससे सभी तरह के दोष नष्ट हो जाते हैं। अब बात करते हैं आज के राशिफल की। कौन सी राशि वालों के लिए आज का दिन शुभ रहेगा और कौन सी राशि वालों को आज विशेष सावधानी बरतने की जरूरत है। सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि की। मेष राशि वाले युवा अपने करियर के प्रति फोकस को और बढ़ाना चाहिए। शेयर मार्केट का काम करने वाले लोगों को शाम तक लाभ के सौदे मिल सकते हैं। ऑफिशियल कार्य में सुधार होगा और परिस्थितियां आपके लिए अच्छी रहेंगी। आपके राशि की स्थिति अच्छी है। वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले लोग अपने बिजनेस या सर्विस पर ध्यान केंद्रित करें तो शाम तक आपकी स्थिति काफी हद तक मजबूत हो जाएगी। आज के दिन कुछ परेशानियों का आंकलन करें तो ये आपके खुद के नियंत्रण में आ जाएगी। स्थायी संबंधों के मामले में आज कोई विशेष खुशी की बात सामने आ सकती है। मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले लोगों का मनोबल बढ़ा चढ़ा रहना चाहिए। सातवें घर का चंद्रमा धन कमाने की इच्छा पैदा कर सकता है। परिवार में किसी रिश्तेदार के आने से मन प्रसन्न रहेगा, लेकिन बुरे कर्मों से बचकर रहें, अन्यथा नुकसान हो सकता है। मेल जोल बनाए रखना आपके लिए बेहतर होगा। कर्क राशि। कर्क राशि वाले लोगों के लिए बेहतर स्वास्थ्य को लेकर आपको उठने बैठने के तरीके में बदलाव लाने की जरूरत है। वैसे आज का दिन व्यय अधिक के अलावा बाकी सब ठीक है। शुभ समाचारों की प्राप्ति होने की भी संभावना है। उच्च पद से लोगों से संपर्क होगा, जिससे बिजनेस में मनी सर्कुलेशन बढ़ सकता है। सिंह राशि। सिंह राशि वाले विद्यार्थियों के लिए दिन सामान्य रहेगा। यदि आप बिजनेस करते हैं तो किसी के साथ साझेदारी के बारे में चर्चा हो सकती है। भौतिक सुख सुविधाओं के संसाधनों में वृद्धि होगी। परिवार के साथ बिताए वक्त की यादें ताजा होंगी।
कन्या राशि। कन्या राशि वाले लोगों के स्वास्थ्य की बात करें तो आज पेट संबंधी किसी रोग से ग्रस्त रह सकते हैं। युवा वर्ग विवादों में ना फंसे और अपने मित्र के साथ तालमेल बनाकर रखें। थोड़े प्रयासों से अच्छी सफलता की उम्मीद रख सकते हैं। जो लोग नौकरी में हैं उन्हें विभाग की तरफ से शुभ समाचार मिलेगा। तुला राशि। तुला राशि वाले लोगों को वाहन दुर्घटना को लेकर सचेत रहना चाहिए, क्योंकि आज स्वास्थ्य का पाया कमजोर बना हुआ है। पुराने परिचित से मुलाकात हो सकती है। दीर्घ संबंधों को बनाए जाए तो आशातीत सफलता मिलने की संभावना है। सरकारी विभाग से जुड़े लोगों के लिए दिन लाभदायक रहेगा। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले लोगों का शुभ समाचार प्राप्ति के योग है। मनोबल में वृद्धि होगी। साझेदारी में कोई सौदा किया जा सकता है। दैनिक रोजगार में इजाफा होगा। बदहजमी की शिकायत हो सकती है। प्राइवेट सेक्टर से जुड़े लोगों के कार्यों में अधिकता रहने वाली है। धनुराशि। धनुराशि वाले लोगों के लिए सामाजिक कार्यों में भाग लेने का समय है। प्रेम संबंधी मामलों में भी सफलता संदिग्ध है। किसी से बात करने से आपको कठिनाई का अनुभव होगा। मान सम्मान और यश की प्राप्ति हो सकती है। मन को शांत करने के लिए मेडिटेशन करना लाभकारी रहेगा। मकर राशि। मकर राशि वाले लोग खुद को अपने लक्ष्य पर फोकस करते हुए आगे लेकर जाए तो बेहतर परिणाम पा सकेंगे। जीवन साथी के साथ को लेकर चिंता रह सकती है। आकस्मिक खर्चों के बढ़ने का योग है। सबसे बड़ी उंगली में नीलम या उसका कोई उपरत्न धारण करें। kumb राशि। kumb राशि वाले लोगों के मन में आलस्य की तरफ आकर्षण होगा, इसलिए इस संबंध में सचेत रहें और अपना पूरा ध्यान काम पर लगाएं। अतिरिक्त धन की व्यवस्था के लिए दौड़ धूप करनी पड़ सकती है। आज आपकी राशि को अग्नि तत्व ग्रह रूल कर रहे हैं, इसलिए पेट में जलन या दर्द की समस्या दे सकते हैं। मीन राशि। विद्यार्थी वर्ग को चाहिए कि वो समय का पूरा सदुपयोग करे, अन्यथा इच्छित परिणाम नहीं पा सकेंगे। आज रुका हुआ पुराना धन प्राप्त होने की संभावना बन सकती है। गुरुवार को प्रातः चने के दाल का दान करें, इससे राशि को बल मिलेगा। आज के राशिफल में बस इतना ही। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहे PunjabKesari.com के साथ।